हेलो एवरीवन, तो आपको जिस तरीके से पता है कि राउंड टू काउंसलिंग जो है उसका अलॉटमेंट आ चुका है और राउंड टू अलॉटमेंट के बाद में सभी बच्चे जो हैं उनके दिमाग में एक चीज चल रही है कि जो सीट अलॉट हुई है उस सीट को हम ऑप्ट करें या फिर हम हमारे स्टेट से सीट उठाएं। ऐसा डायलेमा दिमाग के अंदर चल रहा है उनके, और उस डायलेमा से रिलेटेड कुछ बातें, कुछ डेटा जो है मैं आपके सामने पेश कर रहा हूं। उसके लिए मैंने आपको हर कॉलेज का, यानी कि ये मान के चलिए कि ऑल इंडिया 15% का जो Cut-off है उसका, या फिर AIIMS के जितने भी कॉलेजेस हैं, AIIMS का लास्ट Cut-off कौन से कॉलेज का गया है हर कैटेगरी का, BHU open, AMU open, ESI जो 15% कोटा ईएसआई का है, जो कई स्टूडेंट मेरे को कमेंट बॉक्स में लिखे थे कि सर ईएसआई के कॉलेजेस के लिए कुछ बताइए कि आउट Cut-off क्या जाता है, और ईएसआई के इंटरनल की सबसे बड़ी डिमांड थी कि सर इंटरनल कोटा जो है उसमें कहाँ तक कॉलेज मिल जाता है, उसका Cut-off क्या रहा है इस साल का। तो ये सारी राउंड टू काउंसलिंग के रिजल्ट से जो भी डेटा मैंने एनालिसिस किया है उनको हमने स्लाइड के फॉर्म में आपके सामने पेश किया है। आप उसको देखिएगा और उसके स्क्रीनशॉट मार लो जल्दी से जो भी आपको रिक्वायर्ड है उनके। ओके, तो पहला वाला जो है वो है ऑल इंडिया कोटा 15% गवर्नमेंट सीट। देख लीजिए, हम सिर्फ गवर्नमेंट सीट की बात करें इस वीडियो में, तो 15% गवर्नमेंट सीट जो है उसका देखो यहाँ पर ऑल इंडिया कोटा के अंदर सारी कैटेगरीज मेंशन की गई है। नेक्स्ट ये है AIIMS, ये AIIMS का Cut-off है। इस साल 2020 में राउंड टू काउंसलिंग के अंदर AIIMS का Cut-off क्या रहा है ये देखिए। आपको हर कैटेगरी, ईच कैटेगरी का आपको Cut-off रैंक मिलेगा और वो कौन से कॉलेज के अंदर लास्ट सीट गई है, कौन सी कैटेगरी की, वो मैंने यहाँ पे सामने लिख दी है। और इसका स्क्रीनशॉट ले लो जो कि मॉपअप के अंदर आपको हेल्प करेगा। देखो ऑल इंडिया कोटा का 15% सीट तो चला गया है, राउंड टू काउंसलिंग खत्म हो चुकी है। अब किसकी काउंसलिंग बाकी है? मॉपअप की। मॉपअप में क्या आएंगे? सेंट्रल यूनिवर्सिटीज आएंगी। AIIMS की Cut-off का अभी भी गेम बाकी है, क्योंकि AIIMS के अंदर अभी जो ये '2nd Round में जो Cut-off गई है उसके अकॉर्डिंग आप अपनी रैंक को देखो और मॉपअप जो है उस मॉपअप के अंदर आप जो है वो शरीक होइए और अपनी सीट उठा लीजिए। तो ये डेटा आपको हेल्प करेगा, कहने का मतलब ये है। नेक्स्ट आप देखिए बीएचयू ओपन, ये कई स्टूडेंट बोलते हैं कि सर बीएचयू का बता दीजिए, तो ये देखिए बीएचयू, एएमयू, एएमयू का ओपन का जो जनरल कैटेगरी का ओनली दिया है मैंने आपको यहाँ पे Cut-off, ठीक है। और जिपमर जो है उनके लिए बातें बोलते हैं कि सर जिपमर पौंडीचेरी और कराईकल जो है उन दोनों का Cut-off ईच कैटेगरी के लिए क्या है, तो आप देख सकते हैं यहाँ तक जिपमर पौंडीचेरी है, यहाँ जिपमर कराईकल है, ओके। और सभी कैटेगरीज यहाँ पर हमने मेंशन कर दी है दोनों कॉलेजेस की। ये ईएसआई के लिए अलग से बना है, हालांकि ऑल इंडिया कोटा 15% का जो Cut-off है वो तो वही है, लेकिन ये जो है वो ईएसआई का पर्टिकुलर 15% कोटा जो होता है उसकी लास्ट सीट का Cut-off हर कैटेगरी के लिए ये रहा। ये ईएसआई इंटरनल है।
अब ईएसआई इंटरनल के अंदर आप देख लीजिए कि सारी कैटेगरीज मेंशन कर दी है जो उनके इंटरनल कैटेगरी में लगती हैं। ओके, उनका ऑल इंडिया एआईआर लिख दिया। तो सोचो जनरल कैटेगरी का अगर कोई कैंडिडेट है जिसकी रैंक लगभग पचास हजार है और उसके पास में ईएसआई सर्टिफिकेट है, तो आप देखिए बहुत अच्छा कॉलेज है कोलकाता का ईएसआई पीजीआई एमएसआर, वहां पर एडमिशन मिल जाता है। तो ये डिफरेंसेस होते हैं ईएसआई के अंदर और नॉर्मल 15% कोटा के अंदर। ओके, तो ये था आपके पास में सारी स्लाइड्स जिनके बारे में, Cut-off के बारे में, ये जो डेटा हर कैटेगरी से रिलेटेड आपको दिए गए बड़े हेल्पफुल होंगे फ्यूचर में भी और आने वाली काउंसलिंग्स के अंदर भी। तो जैसा कि आपको पता है राउंड टू अलॉटमेंट होने के बाद में अब कॉलेजेस के अंदर लोग रिपोर्टिंग करने के लिए जा रहे हैं, तो उससे रिलेटेड डाउट्स जो हैं वो आप कमेंट बॉक्स में डाल के हमें पूछिए, हम उसका आंसर करेंगे। और अगर लगेगा कि बहुत मास लेवल पर सेम डाउट पूछा जा रहा है तो उसका वीडियो बना करके आपके सामने रख देंगे, जैसे कि आपका डाउट सॉल्व हो जाए और हमारा पर्पस पूरा हो जाए कि आपकी हेल्प करने का। ओके, और एक सबसे इंपॉर्टेंट एक और बात लास्ट जाते जाते बोल देता हूं, वो ये है कि इस साल स्टेट का जो मॉपअप राउंड होगा, स्टेट का, ऑल इंडिया का नहीं, स्टेट का 2nd Round बोल दो या फिर मैं बोल देता हूं मॉपअप राउंड बोल देता हूं, तो इनके अंदर चांसेस ज्यादा बनेंगे। जब चांसेस 2nd Round और मॉपअप में ज्यादा बनेंगे तो जो कैंडिडेट ने ऑल इंडिया का 2nd Round अगर मान लो जिन्होंने जाकर के सीट ऑप्ट कर ली है और रिपोर्ट कर दिया है, तो वो राउंड टू स्टेट का और मॉपअप के लिए डिस्कार्ड हो जाएंगे। तो जो कैंडिडेट अगर चाहते हैं कि सर इस साल हमें स्टेट के अंदर ज्यादा ऑप्शन है क्या, तो मैं बिल्कुल कहूंगा कि स्टेट के अंदर आपके चांसेस इस साल ज्यादा बनेंगे because of mop up all India में इस साल जिपमर और AIIMS इंक्लूडेड हैं और साथ ही साथ जो ईएसआई की सीट्स हैं वो भी बढ़ी हुई है। तो यहाँ पर स्टेट के कैंडिडेट वहां मूव होना चाहते हैं, वहां जाने की कोशिश करेंगे तो स्टेट में जगह खाली हो जाएगी और वहां पर जो कैंडिडेट हैं स्टेट में उनको अपग्रेड होने का मौका मिल जाएगा। तो इसीलिए कई बार जो मेरे पास में कॉल्स आए उनको मैंने यही बोला है, वो हम उनके दिमाग में चल रहा था कि सर 2nd Round allotment हो चुका है, हम वो सीट पे जाएं या नहीं जाएं, या स्टेट का वेट करें, स्टेट में हमें वो कॉलेज मिल जाएगा क्या, अगर दो ही सीट खाली रह रही हैं या पांच सीट खाली रह रही हैं, जिस कॉलेज में हम जाना चाहते हैं वहां तक अपग्रेड हो जाएगा क्या। तो चांसेस ज्यादा हैं स्टेट के अंदर इस बार, तो वो रिस्क ले सकते हैं क्योंकि इस बार स्टेट वालों को फायदा मिलेगा बढ़ी हुई सीट का। जो राउंड टू काउंसलिंग के अंदर जो सीट नहीं लेंगे वो स्टेट को ट्रांसफर होने वाली है और राउंड टू में अलॉट हो जाएगी। और मॉपअप के अंदर अगर AIIMS में चले गए लोग स्टेट से निकल गए तो फिर स्टेट के मॉपअप के अंदर भी आपको वो सीट मिल जाएगी। करेक्ट। प्राइवेट कॉलेजेस से रिलेटेड कुछ बातें, कुछ अच्छी अच्छी गाइडेंस जो है वो हमारे पास में है, वो नेक्स्ट वीडियो में हम आपको देंगे। और नेक्स्ट वीडियो में हम आपको स्टेट के जितने भी मेडिकल कॉलेजेस हैं उनकी सभी की कैटेगरी वाइज Cut-off भी आपको देंगे। तो नेक्स्ट वीडियो अगर चाहिए तो आप सब्सक्राइब करें हमारे चैनल को, बेल आइकन प्रेस कर दें जिससे कि नोटिफिकेशन आप तक पहुंच जाए।
और इस वीडियो को लाइक करिए और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करिए। Thank you so much.